तो आज की हमारी इस online class में हम आपके साथ discuss करने जा रहे है एरे formula एरे formula के कुछ वीडियोज हमने आपको देखने के दिये थे और आर जहां तक मुझे उमीद है आपने उस वीडियोज को देखा है और कुछ समझने की कोसिस भी की है चलिए हम आरे के बारे में बताते हैं आपको देख से ये आरे के दो पार्ट होते हैं पहला होता है distribute तुसरा होता है calculation तो हम पहले बात करें distribute के बारे में जैसे four example कि यहां पे मैंने अपना नाम लिखा सुजीद अब मुझे हर लेटर को अलग-अलग cell पे लिखना है इस तरह से तो पॉल्ब में है कि अगर आप इसको अगर आप manual करते हैं तो कैसे करेंगे without array करते हैं तो मुझे क्या करना पड़ेगा यहां पे mid का फार्मा लगाना पड़ेगा इसको select करना पड़ेगा start number one और number of character one यहां लिखना पड़ेगा फिर हम इसको freeze करेंगे four से और फिर इसको select करेंगे आगे की तरफ drag कर दिया और फिर जहां-जहां में one है वहां-वां two लिखते चले जाएगी तो यहां पर देख रहे हैं अब यहां भी क्या है कि मुझे number दे रहा है लेकिन मैं manual दे रहा हूं जिससे हमारा time काफी ज़्यादा बर रहा है समझ गया है यह साँ इस तरह से हम manual करेंगे अगर अब बात करते array की अगर हम इस array का इस्तिमाल करेंगे मैं यहां पर लिखूंगा equal mid mid भी हम इसको select करेंगे और curly bracket में हम देंगे 1,2,3,4,5,6 लेकिन हमने लगाते समय एक नहीं किया selection नहीं किया था हम select करेंगे और यहां पर देंगे mid इसको select करेंगे यहां पर comma start number 1,2,3,4,5,6 और यहां पर comma 1 control shift enter ठीक है तो इसका benefit क्या होगा चली इसके बारे में जानते हैं तो याद होगा जब हम आपको एक formatting की class दिये थे तो उसमें हम आपको एक pain card का format बनबाया था याद या बूल गया है चली इस pain card का यह format आपके सामने दिख रहा है दिख रहा है दिख रहा है न सर अब मुझे इस pain card के format को fill करना है इस pain card के format को fill करना है तो हम कैसे fill करेंगे तो अब चलिए इसके सारे component हम डालते हैं और से पहले यहां पर अब एरिया कोड़ एरिया कोड़ ए ओ टाइप ए ओ टाइप यह तो भाई डिफॉल्ट होता है तो इसको करने के जो होती है हम नेम से स्टार्ट करते हैं यहां तो सबसे पहले यहां पर आएगा टाइटल टाइटल और टाइटल में इसके बाद यहां पर आएगा फास्टनेम मिडल नेम लास्टन इस तरह से और भी आएगे होगा फिलाल मंचो छोड़ देते अब इससे लास्टनेम है हमारा तो यहां पर हम क्या करेंगे कि पूरे को सिलेक करेंगे select कर लिया, क्योंकि नाम बड़ा भी हो सकता है, कोई दिकत नहीं है, और मैंने यहाँ पर mid लगाया, mid में हम इस पर गए हैं, और हमारा last name को select कर लिया, और इसमें हम column का देते हैं formula, and comma 1, फिर control shift, enter, place करते हैं, अब जैसे मैं कि यहाँ इसके बाद इसको नीशे आते हैं, first name के लिए भी हम इसी तरह से काम करेंगे, equal, mid, और हम इसको select करेंगे first name को, and comma, हम यहाँ पर column लेंगे, and column में मुझे select करना पड़ेगा, माफ केंजेगा, यहाँ select नहीं किया था, गलत हो गया था, comma 1, control shift enter, और मुझे इसको भी सही करना पड़ेगा, पिर में एक नाम लिखे लेखू, यहाँ, मुझे इस पे column में, one-by-one करके, control shift enter मानना पड़ेगा, हो गया जर, और first name में भी, और हमाना middle name में, same, mid का फॉर्मा लगेगा, date पे जाते है, select कर लेते हैं, पूरा एरी को, और यहाँ हम, equal, mid का फॉर्मा लगाते हैं, और इस पे जाते हैं, और हम mid को select करते हैं, comma, column लेते हैं, अब column क्यों ले रहा है इस बे, ताकि जो serial number है, serial number यहाँ पे आना चाहिए, comma, one, control, shift, enter, अब देखिए, अब मैं यहाँ पे first name में ले देता हूँ, सुझीद, कुमार, अब यहाँ देखिए, इस पे, पुरा spelling आपको अलग दिख रहा है, लेकि प्रॉलम यह है, कि यह आपका lower case पे, मैं चाहता हूँ आपर case में दिखे, तो मैं किसी एक formula पे, आपर का formula लगाँगा, और यहाँ पे, मैं control, shift, enter कर देगा, क्या कर दिया, control, shift, enter, समझ गया है, तो इससे, इसी तरह से बाकी भी कर लेंगे, तो हमें क्या होगा कि, टाइप करने में दिख्कत नहीं होगा ना, क्या शर, सरो column, जो formula हम लोगने, बीच में यूज़ किया, 11 column, उसको थोड़ा सा explain करेंगे, column, यह कोई formula है, या फिर, मैं भी मैं, आज मेरा first, second class है, इसलिए पूछ रहा हूँ, मैं भी बाकी लोगों को हुआ हो, मैं भी में बाकी लोगवों को हुआ हो, एक बंदिए, तो यह caller जिसे कि आपने अभी इससे पहले की example देखा कि हमने करने के लिए आपे आपका रो बाइज है तो रो दीजिएगा कॉलम बाइज है अगर आप ऐसा ना करते हैं इसमें हम एक कर देते हैं name mention on the pain card कर देते है name on अब मुझे इसके लिए फॉर्मूला क्या करना पड़ेगा देखिए यहां पर तो मुझे क्या करना होगा इस पे मिट का फॉर्मूला लगाना होगा इस तरह से पूरा लिखना पड़ेगा समाज़ गया इस तरह से इसका आगे अगे अगे उसके आगे लिखे नहीं तो यहां पर इस लिए देते हैं तो इस लिए हम यहां पर कॉलन लिए तो कॉलन लेने का पपस किया था क्योंकि डेता हमारा कॉलन भाइज था यह हमारा रो भाइज है तो इसको वन चाहिए तो इसको टू चाहिए थी चाहिए फॉर चाहिए बतलब कि आप आपको आपको कही नंबर लेके चलते हैं करली वाइकट में यहां पर इसको क्लोज करता हूँ इंटर मारेंगें क्या होगा गोल्सиком एंटर तो जो सिकेँस होगा उस सिकेँस में नंबर को प्रिंट कर देगा यहां तो मॉसी तरह से एक दो देगा यहां पर आपको को मिला है इसका benefit क्या होता है इसका benefit है कि यह manual formula लगाने से हम बचते हैं दूसरा बाट होता है calculation का जैसे कि मैं पास कुछ numbers है राइट अब मुझे इन सब्सक्राइब को multiply by 2 करना है फिर प्लस 100 करना है फिर इन सब्सक्राइब का मुझे 10% निकालना है और फिर 10% आएगा उसमें multiply by 4 करना है और फिर सब्सक्राइब का sum करना है तो इतने सारे calculation step है तो आप individually sum में क्या करेंगे इसको सारे को divide by 2 करेंगे individually फिर इसमें plus 100 करेंगे फिर इस सब्सक्राइब का 10% निकालेंगे और फिर इसको multiply by 4 करेंगे और फिर इसको sum करेंगे तो इस result के लिए आपको इतना सारे calculation करना पड़ा जी सब्सक्राइब कि ये array से कैसे होगा मैं सारे calculation को एक अठा लिखोंगा कि इन सबों को divide by 2 plus 100 multiply by 10% and multiply by 4 ठीक है result error आया क्योंकि हमने अभी तख array perform नहीं किया है और array perform करने से पहले हमें board mask method को follow करना पड़ेगा अब कि हर कर स्टेप को ब्राइकर से separate करना पड़ेगा ठीक है अब मैं control shift enter करता हूँ जांकि इसमें इसमें डिक्तत है 40 से multiply कर दिए था है 40 से कर दिए 4 से करना चाहिए था रहीड तो in result में गायब प्रॉलम आ रही है यह पॉलम को पॉलम को रही है वडादेदैवेड़ र्टू और प्लस के है उच परस्तिसमे हां प्लस के आ है यहां दिवाइड रिवाइड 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 रूल्ट था ना अब रिजल सही एडा इस वापे की इतना लंबा गलकुलेशन खरीजर पालकुलेशन एरर और यहांपे देखें शटेग इसको और जदा बेनिफिट लेने के लिए जो रिकॉर्डिंग्स मैंने आपको भेजी है उस रिकॉर्डिंग को ध्यांस देखिए उसके बाद हम आपको पूर इटेल बताएंगे कि बहुत जदा कॉंप्लिकेटेड है याद अखिएगा एरे आपको इतना साथारान नहीं है समझ में इतना इसली नहीं आएगा ठीक है सर संतोच जी अमीर सी लीमेत आप जी यह सर तो राजी परोशन जी आप भी तो प्लीज रिकॉर्डिंग को को कीजिए रिसरॉड्स कीजिए पहले बतलब की आप मेरी क्लास पहले कुछ रिसरॉड्स करके प्रिपेर हो जाईए देन क्लास लिजिए तो बेनिफिट जदा होगा, इससे मैं आपको बोलना हूँ सर, ठीक है, कल की क्लास में, सर, कल हम आपको एड़े की और बात सीची बताएंगे आपको, सर, बोलिये, सर, एक मेल किया था मैंने आपको, कल, वी लुक अप से रिगाड़ी, सर, मेल आपके देख तो नहीं भाई थी, मैं, मैं एक बार देख लेता हूँ, कल सुबा मैं आपको रिप्लाई कर देता हूँ, जी सर, ठीक है, खारी सर,